हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया है। और आज हम करने वाले हैं चैप्टर नंबर एट, पार्ट का नाम है गणितज्ञ ज्योतिषी आर्यभट्ट। ठीक है, तो आर्यभट्ट जी बहुत महान जो है मैथमेटिशियन थे, आपको पता होना चाहिए, हमारे भारतीय जिनने शून्य की खोज की। ठीक है बच्चों, किसकी? जीरो की खोज की हमारे आर्यभट्ट जी ने। ठीक है, इस वीडियो आप चैप्टर जरूर पढ़ें, बहुत अच्छा चैप्टर है। अगर आपने नहीं पढ़ा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए चलते हैं Question Answer पर। सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलेंगे बच्चों इसके प्रश्नोत्तर, सॉरी शब्दार्थ, तो इनको आप नोट कर लें। हम डायरेक्ट चलते हैं आपके प्रश्नोत्तर पर। देखिए, पटना शहर का पुराना नाम क्या है? तो इसका सही आंसर है पटना शहर का पुराना नाम है पाटलिपुत्र। ठीक है, दूसरा है खा, पटना के पास कौन सा प्रख्यात विश्वविद्यालय था? तो पटना के पास नालंदा विश्वविद्यालय था, जो अपने समय का बहुत ही प्रसिद्ध था, प्रसिद्ध विश्वविद्यालय। ठीक है, पटना के पास किन किन नदियों का संगम हुआ? तो पटना के पास गंगा, सोन और गंडक नदियों का संगम हुआ। ठीक है बच्चों, सोन नदी अपनी मध्य प्रदेश से निकलती है, आपको पता होना चाहिए। अगला है वेधशाला किसे कहते हैं? तो बच्चों वेधशाला, वेधशाला में तारामंडल और नक्षत्रों की गति का अध्ययन किया जाता है। तारामंडल और नक्षत्रों की गति का अध्ययन याद रखना। ठीक है, यह एक प्रयोगशाला ही होती है जिसमें ज्योतिषी ग्रहण आदि के लगने और समाप्त होने के समय की भविष्यवाणी करते हैं वेधशाला में। ठीक है, अगला है भट्ट शब्द का क्या आशय है? तो जो आर्यभट्ट जो पीछे लिखा है ना, तो भट्ट शब्द का आशय होता है योद्धा। ठीक है, आर्यभट्टीय पुस्तक के कौन कौन से चार भाग हैं? तो आर्यभट्ट पुस्तक के निम्नलिखित चार भाग हैं, कौन कौन से? दस गीत का, गणित, कालक्रिय और गोल। ठीक है, आर्यभट्टीय पुस्तक संस्कृत में रचित है, उसकी रचना पद्मात्मक है। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन है छह ऑप्शन में, छह नंबर में, आर्यभट्टी की ताड़पत्र पोथियों की खोज किस विद्वान ने की? तो आर्यभट्ट की ताड़पत्रीय जो थी महाराष्ट्र के विद्वान डॉक्टर भाऊदाजी ने सन अठारह सौ चौंसठ में की थी। याद रखना, महाराष्ट्र के जो विद्वान थे कौन से? भाऊ, डॉक्टर भाऊदाजी ने अठारह सौ चौंसठ में। ठीक है, मलयालम में लिखी हुई थी, इन्होंने ही इनका विवरण प्रकाशित किया। ठीक है, अगला है निम्नलिखित को विस्तार से लिखना है बच्चों, तो विस्तार से चलिए हम शुरू करते हैं इनको। पाटलिपुत्र नगर से दूर आश्रम में ज्योतिषी और विद्यार्थी क्यों एकत्रित हुए थे? देखो इसका जितना मैं बताऊं आपको उतना ही लिखना है आंसर। पाटलिपुत्र नगर से दूर आश्रम में ज्योतिषी और विद्यार्थी एकत्रित होते थे। यह आश्रम टीले पर था, यहाँ बड़ी चहल पहल थी। आश्रम भी कुछ भिन्न प्रकार का था। टीले पर बसे इस आश्रम का लंबा चौड़ा आंगन था। इतना ही नहीं लिखना है आपको, ठीक है, जेल लिखना ही नहीं है। उस आंगन में तांबे, पीतल और लकड़ी के निर्मित अनेक तरह के यंत्र रखे हुए थे। उनमें से कुछ यंत्र गोल आकार के थे, कुछ कटोरे जैसे तथा कुछ वर्तुलाकार थे तथा शंकु तरह थे। वास्तव में यह एक वेधशाला थी। इन यंत्रों के आसपास ही ज्योतिषी इकट्ठे हुए थे। वे बहुत प्रसिद्ध थे, साथ ही वहाँ अनेक विद्यार्थी भी थे। वे वहाँ इकट्ठे होकर हिसाब लगाकर भविष्यवाणी किया करते थे कि ग्रहण किस समय लगेगा, कहाँ दिखाई देगा।
तो इसका आंसर होना चाहिए बच्चों, इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, ठीक है, यहाँ से लेकर इतना, ठीक है, जितना मैं आपको नीला नीला दिख रहा है ना, यह एक वैधशाला थी। इन यंत्रों के पास कितने ही ज्योतिषी बैठे हुए थे, वे बहुत प्रसिद्ध थे, साथ ही वहाँ अनेक विद्यार्थी भी बैठे हुए थे। तो क्योंकि हमें मेन रीजन बताना है कि वो कि वहाँ क्यों इकट्ठे हुए थे, तो आप जितना नीले कलर में दिख रहा है ना उतना ही आप इसको नोट कर दें, ठीक है। अब है अगला क्वेश्चन, पृथ्वी अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है, इस कथन को आर्यभट्ट ने किस तरह लोगों को समझाया? तो देखो बच्चों, इसका सही आंसर होना चाहिए, इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे कि उन्होंने लोगों को खुलकर बताया कि हमारी पृथ्वी अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है, वह स्थिर नहीं है, आकाश का तारामंडल स्थिर है। आर्यभट्ट ने यह भी स्पष्ट किया कि पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है और इसके साथ हम भी घूमते रहते हैं, इसलिए आकाश का स्थिर तारामंडल में हमें पूर्व से पश्चिम की ओर जाता हुआ जान पड़ता है। तो आप इसका इतना ही आंसर लिख देंगे। अगला है, आर्यभट्ट ने सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के विषय में क्या विचार व्यक्त किए? तो देखो बच्चों, इसका आंसर आप लिखेंगे इतना, देखो इतना लिखेंगे आप, देखो यहाँ से लेकर आप लिखेंगे इसमें पूरा यहाँ तक, एक मिनट, यहाँ तक, ठीक है। पृथ्वी की बड़ी छाया जब चंद्रमा पर पड़ती है तो चंद्र ग्रहण लगता है, और इसी तरह जब चंद्रमा पृथ्वी के सूर्य के बीच में आता है तब सूर्य को ढक लेता है और सूर्य ग्रहण होता है। राहु नामक राक्षस सूर्य अथवा चंद्रमा को निगल जाता है। यह सब कपोल कल्पित धारणाएं हैं, हमें इनमें विश्वास नहीं करना चाहिए। यही जो है उनने लोगों को बताया, यही उनके विचार थे। तो आप इसको लिख लें, ठीक है। अगला है, ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में संसार को प्राचीन भारत की क्या then है? देखो, ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में संसार को प्राचीन भारत की क्या then है? तो देखो, ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में संसार को प्राचीन भारत की सबसे बड़ी then है शून्य, ठीक है। तो यहाँ से आपको लिखना है इसको, यहाँ से लिखना यहाँ तक, इतना ही एक लाइन लिखनी है। ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में संसार को प्राचीन भारत की सबसे बड़ी then शून्य सहित केवल दस अंक संकेतों से भी ज्ञान संख्याओं को व्यक्त करना, केवल आप इतना ही लिख देंगे, ठीक है। अगला है, आर्यभट्ट को प्राचीन भारतीय विज्ञान का सबसे चमकीला तारा क्यों कहा जाता है? तो इसका सही आंसर आप लिखेंगे, इतना लिख देंगे। देखो इसका सही आंसर है ये वाला, ठीक है, इतने यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। सबसे पहले जो वे सबसे पहले ज्योतिषी थे, देखो यहाँ से वे सबसे पहले ज्योतिषी थे जिन्होंने स्पष्ट रूप से अपने शब्दों में कहा कि पृथ्वी स्थिर नहीं है, यह अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है, स्थिर तो आकाश का तारामंडल है। इसके अतिरिक्त आर्यभट्ट ने हमारे देश में गणित और ज्योतिषी के अध्ययन की एक नई स्वस्थ परंपरा शुरू की, इसलिए आर्यभट्ट को प्राचीन भारतीय विज्ञान का सबसे चमकीला तारा कहा जाता है, ठीक है। इतना ही आपको लिखना है। अगला है वास्तुनिष्ठ प्रश्न। तो पहला है, पृथ्वी अपनी धुरी पर किससे कहाँ कहाँ से कहाँ तक घूमती है, तो उसका सही आंसर है पूर्व से पश्चिम की ओर। ठीक है बच्चों, ये जो तीन दिए गए हैं आप इनको तीनों को नोट कर लें, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी अगर मैं आपको डिटेल में इसको पढ़ के सुनाऊंगा तो। ठीक है, अब जो है आपके भाषा अध्ययन सबसे पहले दिए गए हैं तालिका आ, विलोम शब्द लिखना है इनको। देखो देखो तो तालिका आ, स्वतंत्र, स्थिर, आकाश, निर्भय, अंधकार। ठीक है, तो भैया इसका सही आंसर होना चाहिए स्वतंत्र, इसका होना चाहिए परतंत्र, स्थिर का होना चाहिए अस्थिर, आकाश का होना चाहिए पाताल, निर्भय का भय, अंधकार का प्रकाश और अपराह्न का पूर्वाह्न। इस तरह से आप इनको लिख देंगे। निम्नलिखित वाक्यों में से उद्देश्य और विधि अलग अलग कीजिए। तो देखो बच्चों, आर्यभट्ट महान गणितज्ञ और ज्योतिषी थे। ठीक है, आर्यभट्ट महान गणितज्ञ और ज्योतिषी थे। आर्यभट्टीय तो दक्षिण पथ में गोदावरी तट क्षेत्र के अश्मक जनपद में पैदा हुए थे। उन्होंने अपने विचार खुलकर व्यक्त किए और आर्यभट्टीय गणित भारतीय गणित ज्योतिषी का पहला ग्रंथ है। इस तरह से आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है, अब है बी उपसर्ग जुड़ा हुआ है विशेष में, प्रख्यात में प्रा उपसर्ग जुड़ा, उपसर्ग जो है आगे जुड़ते हैं। ठीक है, इसी प्रकार बी और प्रा से और अति उपसर्ग जुड़कर नए शब्द बनाइए। तो देखो बी से विज्ञान, विशिष्ट, विभूति, विशेष, प्रस्तुत, प्रमुख, प्रधान, प्रख्यात, अधिसंख्य, अधिपत्र, अधिगम, अतिदाह, अतिदीन और अतिदोष। इस तरह से आप, और प्रत्यय जो है पीछे जुड़ा रहता है तो ता, आई, आवट, बाला और त्वा प्रत्यय लगा के अनेक शब्द बनाना है। तो देखो ता यानी सुंदरता, कुरूपता, वीरता। इस तरह से आप इनको नोट कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। ठीक है, अगला है समानार्थी, विरोधार्थी और पुनरुक्ति शब्द अलग अलग कर तालिका में लिखिए। तो देखो समानार्थी शब्द हैं बाग, बगीचे, दान, पुण्य। विरोधार्थी हैं लंबे चौड़े, आचार विचार, आकाश पाताल, दूर दूर, तरह तरह, कहाँ कहाँ, और इस तरह से आप लिख सकते हैं। ठीक है, ये चैप्टर कंप्लीट होता। मिलते हैं अगले चैप्टर में। Take care.